इस वक्त कुछ अन्फॉर्ट इस वक्त कुछ अन्फॉर्ट इस वक्त कुछ अन्फॉर्ट इस वक्त कुछ अन्फॉर्ट आ इस वक्त कुछ चुनित हैपनिंग्स भी नजर आ रही है। ताले रेंजर्स एहलकार भी हदकड़ियां पहने नजर आते हैं और मुलकी तारीख के एक और एहम केस में परवेज मुशरफ अपनी डिफेंस टीम के जरीए ये थाबित करने की कोशिशों में मसरूफ है कि आर्मी चीफ कभी घदार नहीं होता दूसरी तरफ हकूमत और तालेबान के दर्मयान मुशाकरात का नया दौर भी नौन स्टार्टर नजर आ रहा है तालेबान तीन सौ अफराद की रहाई और वजिरस्तान के महसूद अलाकों से फौच के बिड्रॉल के मुशालिबात सामने ले आए हैं लेकिन हकूमती सफों में कन्फीजन नजर आ रही है डिफेंस मिनिस्टर कैदियों की मौजूदगी से ही इंकार कर रहे हैं जबके इंचिरियर मिनिस्टर का कहना है कि फहरिस्त पर गोर के बाद कैदी छोड़ दिये जाएंगे मुशाकरात की इस सूरतहाल पर कई हलके सख तश्वीश में भी मुबतला है और इसे लाशों पर मुशाकराती सरकस का नाम दिया जा रहा है हम अपने आज के शो में इनी नैशनल अफेर्स पर बात करेंगे जैसे के आप लोग जानते हैं मुझे आज के शो में जाइन करते हैं मेरे साथ होते हैं जनावजाईदहामिश साहब असलामेकुम जायदामिज साथ जायदामिज साथ आपको इस हफते की अपडेट्स पता चलती रही होंगी और जो मॉस्ट रिसेंट अपडेट हमारे सामें नजर आती है वो पीस टॉक प्रॉसस में आती है हमें तालिबान की जानब से नई कंडिशन सामने आती ही नजर आती है जिनमें वो फ्री पीस जोन का मतालबा कर रही है और उसके साथ साथ वो अपने 300 डीटेनीज की रहाई का मतालबा भी कर रही है तो इससे पहले कि हम अपनी गुफटगों को शुरू करें मैं आपको सुनाना चाहूंगी कि समी अलहक साथ क्या कह रही है इन पीस टॉक्स की रीसेंट अपडेट के हवाले से और फिर उस पर मैं आपका कॉमेंट लेना चाहूंगी लट्स हाव लुक अट वर्स वो लोग भी असानी से वहां आते जाते रहें सिर्फ यही कि एक जगा ऐसी हो के हमारे ले ले दूर दरास पहारों में जाना वो मुश्किल है और उन लोगों को भी पिर मुक्तलिफ जगों से बार बार आना तो हम चाहते हैं कि एक जोन हो अमन का एक प्रोड़ा सा गाओं क्यों नहो जाए उसको फ्री करार दिया जाए और कोई तरद्ध तरद्ध नहों किसी को है हम अहां कर रहे हैं दो सिर्फ मकामात पर बात हो रही है और इंशालला आज यह पैसला हो जाएगा प्रिमिया नवर्शनी साथ में खुद भी वाज़ दोर पर कहा है और उन्हों ने अला एलान कहा सारा नश्र भी हुआ कि यह इनसानी मसाला है और हम ज्यादा से ज्यादा जल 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 उन बेगुना लोगों को जो खवातीन है या बचे है या बूरे बदर्ग है उनको रहा करने का उन्हों ने खुद वादा किया है और यह आमल जारी है इंशालला क्या हकूमत की तरफ से भी कोई फेरस दे गई है केदियों की हकूमत की तरफ से तो फेरस नहीं दे गई है लादिमन दोनों तरफ होंगे इस तरफ भी बहुत बड़ी तेदाद होगी और उधर कुछ सरकर्दा लोग है नमायान जी जायद हामेद साब जैसे के आपने समील हाग साब की भी गुफतगू सुनी है अब यह जो हमारे सामने दो नई कंडिशन रख दी गई है तालिबान की जानब से एक तो फ्री पीस जोन इसके बारे में आप क्या कहेंगे फ्यू डिस्ट्रिक्स और वजिरिस्तान दे देने चाहिए क्या करना चाहिए देखे यह पिलकुल वाज़े हो चुकी है बात कि यह खवारिज यह टी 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 पी जिनको हज़ूर सल्लह लिए अपनी आहदीस मुबारका में कलाब उन्नार का लवज इनके लिए इस्तिमाल किया है यह अमन नहीं चाहते यह इसलाम नहीं चाहते यह इसलामबाद पर गबज़ा करना चाहते अब तक जो शरायत इनकी सामने आई है कोई भी आनलिस्ट चाहे वो सहाफी हो या डिफेंस आनलिस्ट हो या फौजी जर्नल हो या स्टिटीजिस्ट हो उसके लिए उन सारी शरायत को सामने रखकर बड़ी तस्वीर बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है अब हम आपके सामने वो सारी शरायत जो अब तक सामने आई है जब से ये पीस डील शुरू ही है हर दो दिन के बाद एक नई शरायत इनकी सामने आती है जरा उनकों हम शुरू से आपके सामने रखते हैं तो आफ ये देखिए अब आप खुद फैसला करें कि इन शरायत का मतलब क्या है पैटरिन क्या नजर आ रहा है आपको पहले उन्होंने कहा कि सब सीज़ फायर किया जाए यह उस वक्त उन्होंने कहा कि जब पाकिस्तन आर्मी ने इनकी उपर एर स्ट्राइक्स की और उनकी कमर तोड़ी लिए उन्होंने कहा कि हमें दो महीने तीन महीने दे दिये जाएं ताकि हम बरफ भी पिकल जाएं रस्ते खुल जाएं असलाहाम ले आएं दुबारा से रिग्रूप कर जाएं लहाजा उन्होंने फॉरनी पहले जनवरी में एक जब यह काम फदल रह्मान और मौलाना सम्यूलक का है कन्फ्यूजन पहलाने का अब बतायें जो अब तक शराइत इनकी सामने आई है बड़ी जो एक मास्टरपीस शर्त इनकी सामने आई है जिसमें सिवाए पाकिस्तान की हकुमत फाज, पाकिस्तान की इजदत और आबरू की रुख़ाई है जबके टीटीपी से बड़े ग्रूप मौजूड है वो ही हम अर्स कर रहे हैं ना कि ये डिसिंफर्मेशन जूट के लावा कुछ भी नहीं है, टीटीपी से बड़ा कोई ग्रूप मौजूद नहीं है, यहां पर सिर्फ टीटीपी ही है, और ये कौन सा नया ग्रूप है, नाम भी तो बताए ना, उस बड़े ग्रूप का जो हम आपको साफ बात बता रेते हैं, ये खवारिज पूरा पाकिस्तान चाहते हैं, या तो पाकिस्तान की हकूमत और फौज हतियार डाल दे इनके सामने इनको पूरा पाकिस्तान दे दे, या फिर इनसे जंग करें, बीच का कोई रास्ता नहीं है, हमारी बात आप पत्थर प आपकिस्तान कहा, ये खवारिज, जिसके लिए ये खवारिज का लफ इस्तेमाल नहीं करते, सौवरन इक्वारिटी के बनियाद पर बात करें, बराबरी की सता पर बात करें, इनना लिल्ला है, इनको तो हम एहसान कर रहे हैं, इनको मौका दे दिया, कि हमने कुचल के दफन नहीं कर दिया, आपको रुजित्तान के पहाड़ों में, कुछ वाक दिया है, कि हत्यार डाल दो, यब तुब को लोगों ने शोर किया भी, और समयल हक्साथ तो ये कह रहे हैं, कि डी जी आएसाई और आर्मी चीफ को भी शाविल होना चाहिए, उसे भी बात करनी है, पहले तो ये तसलीम करें, सौवरन इक्वालिटी इसको कहते हैं, एक मुल्क दूसरे मुल्क से बात करता है, जब आप सौवरन इक्वालिटी की बात करते हैं, तो आप रेकिगनाईस कर लेते हैं, कि जो इन्हों ने वजीरिस्तान में अपनी रियासत बनाई भी थी, अमरेट आप उसको रेकिगनाईस कर रहे हैं, फिर जाहर है, इनका एक कमांडर इन्चीफ है, उसका नाम बदबख का मुला फदल्ला है, वो पाक फौज के कमांडर इन्चीफ का सामने बैठेगा, इसलिए पाकतन आर्मी के क्यादा तो जी एच्वी और डी जी आइसाई और आर्मी होता रहा है, जो मर्दी देशतगर्दी के यह हमले करते रहे, इसलावबाद की कचैरी पर करें, एफसी पर करें, या आईडी लगाएं, या बिजली के खंबे गिराएं, या पुली स्केशन पर हमले करें, अमन मुजाकरात जारी रहने चाहिए, पाक फौज को हकूमत ने रोक दिया, कि आपने हमले नहीं करने, ये तीसरी शर्त हो गए, देशतगर्द हमले कर सकते हैं, पाक फौज नहीं करेंगी, फिर कहा, कि देशतगर्दों को पीछे हटने के बजाए, कहा जा रहा है, कि वजिरिस्तान से पाक फौज वापिस बुलाई जाए, ताकि आकर डिपो ट्रास्फर करने में, असले के ट्रक लाके, उनको जबारा से घारों में छुपाने में असानी हो, सहूलत हो जाए, देशतगर्दों के लिए वो कह रहे हैं, अगर लदा और मकीन से भी अगर आर्मी एवाक्वेट कर दी जाए, तो ये भी काफी है, देखिया हम ये पाकिस्तान की रियासत से हम जहां मर्जी चाहेंगे अपनी फौज रखेंगे, ये कौन होते हैं में डिक्रेट करने वाले कि फौज कहा रखी जाए, कहां ना रखी जाए, खास दोर पर उस जगा ये उन इलाकों की बात कर रहे हैं, जहां पर फौज ने इस वक्त इनको करा हैं इन खवारिट से, हम वहां के फौज वापिस बुला लें, ये वही रहे, ये क्यों नहीं वापिस दफ़ा हो जाते हैं अफगानिस्तान, ताकि वहां पर भी हम आगे फौज भेज़ दें, यहां पर नॉर्थ वज़रिस्तान में ये इस वक्त चुपे बैठें, लेक करें हमारे सारे कैदी छोड़े जाएं, इसके अंदर हमने गले काटने वाले देशतगर्ड, काट थरोट, इनके जिनको ये बच्चे कह रहे हैं, ये सवात में आर्मी के एक सेंटर में, रिहाबिलिटेशन सेंटर में, 9 से 14, 15 साल, 18 साल के बच्चे हैं, जिनको इन्होंने स सूसाइड बॉमर्स बनने की तरवियत दी थी, ये सारे जिन्दा ग्रिफ़तार हुए थे सवात आपरेशन के दौरान, और ये सारे सूसाइड बॉमर्स जो पाकस्तान में, उनके उमरे 12, 13, 14 साल, 9 साल, 12 साल होती हैं, जिनको ये तैयार करते हैं, आर्मी इनको रिहाबिलि बना कर वापिस भेजा जा रहा है, ये सारे ऐसे जो तालिबान ने ब्रेंस्टार्मिंग की ती सूसाइडल अटैक्स के हवाले से, अब आर्मी इनको ब्रेंवाश कर रही है, उन्होंने ब्रेंवाश करके खराप किया था, आर्मी इनके जहनों के अंदर दोबारा ये डाल आर्मी इनको ब्रेंग जा रहा है, ये उनको डिटेंईस के रहा है, फौज के नदीख तो बिल्कुल आजाद लोग हैं, डिटेंईस तो नहीं हैं वो, इन्टरनल जो ट्रेनिंग सेंटर में, रियाबिलिटेशन सेंटर में, हस्पतालों में जो बच्चे हैं जिनको दुब बुड़े लोग हैं, बुड़े लोगों को रहा करें, ये बुड़ा लोग नहीं है, ये गले काटने वाला बदबख्त हैं इनका, ये इस किसम को बुड़े लोग कह रहे हैं, ये सारे फदलल्ला के बाप हैं, इनके सारे उस्ताद हैं, वो बड़े बड़े हैं, जिन्हों आर्मी ये भी काई कि 51 औबाव कोई भी नहीं है उनके पास सीनिर सिडिजन जिन को बुड़े ये का जा रहा है देखे बात यही है ना इस मुसलिम खान भी उमर का है वो उसकुसिम के लोग हैं लेकिन बात ही है ये है कि लीगली पाकिस्तान के अंदर जो जेलों में कोई और्ट कोई बच्चा कोई पाकित्तान आर्भी की कै ribs में ना उर्टेnh ना बच्चे तो फिर आर्मी ने प्रिसाइस उसके घर पे मारा है आर्मी ने और तो बच्चों को नहीं मारा जो गाउं में पहले हुए आसपास के लोगों के एक तरफ कहते हैं औरते बच्चे क्यों का अद्नान रशीद नहीं था उसकी फैमिली के लोग मारे गए बहुत सारे जिस तरह वो दूसरे पाकिस्तान के मुसल्मानों को शहीद करता फिरता था वो बदबख वहाँ बच्चे निकल गया बात ये है कि सायो आपस है जिस तरह हमने कहा था कि कैमिकल वैपन्स इनको दिये जा रहे हैं ये कैमिकल वैपन्स भी इस्तेमाल करेंगे जब आर्मी उपरेशन चुरू होगा उसके बात कहाएंगे देखें पाक्तान आर्मी ने कैमिकल वैपन्स यूज कि जैसे लाल मस्जद में आर्मी ने वाइट फॉस्फोरस यूज किया ये प्रॉपगेंड़ा कर वाल लाल हैं उनके ये गले काट रहे अभी आपने पिछली दम्स देखा थे एफसी को इने गले काटे थे तो ये गले काट सकते हम सारे गय्दी ने रहा करेंगे ये भी एक डिमांड आई एफिर ये डिमांड आई एक अब तक आर्मी उपरेशन में जितना इनका नुखसान हुआ पाकसान आरमी पे करे alors को इसको यह कहते हैं कि यह ड्रोन हमले हुए है आरमी उपरेशन हुए है जो हमर्ज है ऑ्लेटरिल डि Chapter डिमेज wise उफ और पाकसान आरमी पैसे देगी इन लोगों को रहा हूं कि इस हकूमत की पॉलिसी है कि पाक फॉच को इतना रुस्वा किया जाए कि आएंदा कभी ये सर उठाने के चाबिल न रहे ना हकूमत के खिलाफ खड़ी हो सके अपना कुछ टैंड ले सके ना ये इंडिया के खिलाफ को इस टैंड ले सके ना अमेरिका के खिलाफ को इस्टान ले सके ना खारिज की खिलाफ को इस्टान ले सके ये डिलिबरेट पॉलिसी है इस हकूमत की और इसके हमनवा कुछ जजों की जो डिशरी की भी और हकूमत की भी जाद हमें सब यहां पे वक्त एक शॉर्ट ब्रेक का बिफोर भी रिश तो डाट स्टेज जहां पे हम ये डिसकस करना चाहेंगे कि जो हमें रीसेंट ये केसिस होते हुए नजर आ रहे हैं इस वक्त पार्क आर्मी के खिलाफ उनकी क्या वजुहात हैं क्यों हमें ऐसा होता कि हकूमत और फॉच के दर्मियान किसी किसम की महाज़ आ रहा ही शुरू होती भी नजर आ रही है स्टेविध उस वी राइट बैक अपर आ शॉर्ट ब्रेक वल्कम बैक नाज़ीन हम बात कर रहे हैं जो हमें मुझाकरात में नई डिवलपिंट सामने आई हैं कंडिशन सामने बताई गई हैं तालिबान की जानिब से और फिर दूसरी तरफ हमें 35 मिसिंग परसन्स केस में हकूमत पाकिस्तान की जानिब से हाजरे सर्विस आर्मी पारी का एहम तरीन मुकदमा भुकते नजर आ रहे हैं तो क्या इससे ये कहा जाए कि इस वर्फ पाकिस्तान में पाक फौज अंडर ट्राइल नजर आ रही हैं जायदा मैं इस नुक्ते पर भी आपके कॉमेंट सुनगी लेकिन इससे पहले कि हम अपने इस टॉपिक को करें और आगे मूब ऑन करें मुझे ही बताइएगा कि हमें मुजाकरात के अहामी लोग भी नजर आते हैं और मुजाकरात के हवाले से वैदतल मुस्लिमीन के जो नासर अबात साबें मैं उनकी स्ट्राइजी भी आपको समाना चाहूंगे उस पर भी आपका कॉमेंट लेना लेट लेटाइज के लेटाइब लेटाइज पर लिए अफरूब अब करो उसको जो इसको अजर्श करने कान ने किया जाएगा लेकर स्टेट अभी स्टेट स्रेंडर हो चुकी है स्टेट ने हैंड अप कर दिया है जी जाद हमेंज साब नासर अबास आपके मताबिक पहले आपरेशन किया जाता और फिर जो नॉन कॉपरेटिव फैक्टर्स थे जो कॉपरेटिव थे उनसे मुझाकरात किया जाते स्टेट ने आपोजिट किया है देखिए पाकिस्तान में क्योंकि कीटी पी जो जंग पाकिस्तान के खलाफ लड़ रही है बनियादी तोर पर ये एक मजभी जंग है ये एक फिरकावराना जंग भी है इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि जब तक कि आप इनका मुकाबला पुरान असुन्त के बनियाद पर ना करें उस वक्त तक सारी मिलिटरी स्ट्राटजी से आप इनको कुछल नहीं सकते और पुरान असुन्त में खवारिज के नजरिये के खिलाफ हुजूर सल्लह अलिए वालिए स्ट्राटजी उसी वक्त दे दी थी खुछ हुजूर सल्लह अलिए वालिए सल्लम की जो आधिस मबारका आप उठाएए सोफ खजायत आधिस खवारिज के उपर हैं और उन आधिस मबारका में कहीं ये नहीं फरमाया गया के इनसे निगोशेट करो और पीस दील्स करो फर्माया गिया है कि जहां मिले वां मार दो जो फौज इने गतल करेगी वो जन्नती फौज है और जो इनके हाथों मारा जाएगा वो अबजल शहीद है और हमें सिर्फ हुदूर की आदिश में इनके खिलाफ आपरेशन करने का हुकम नजर आता है और पाकिस्तान में जितने भी एल सुनत वल जमात हैं सुनी हैं जितने भी शिया हैं जितने भी एहल हदीश हैं और जितने भी अक्सरियत अच्छे दिवबंदियों की हैं जो प्रो पाकिस्तान है वो तमाम इनके खिलाफ आपरेशन की बात कर रहे हैं सिर्फ दियोबंदी, कॉंग्रसी दियोबंदियों का एक चोटा सा ग्रो है जिसकी नुमाइंदगी फजल रह्मान और समी उल्हक करते है ये वो लोग हैं कि जो इनको बचाने के लिए सर्तोड बाजी लगा रहे हैं ये अगर इस वक्त टीटीपी घेरे में आ चुकी है इन लोगों ने आप नोट करेंगे कि फजल रह्मान और समी उल्हक साब ने आज तक 13-14 साल में एक मरतबा ये नहीं कहा कि टीटीपी की जंग पाकिस्तान के खिलाफ शरन हराम है इनके मूँ से ये लवज नहीं निकलेंगे कभी क्योंकि ये साथी हैं इस खुरेजी के जो पाकिस्तान के खिलाफ मचाई जा रही है तो बात ये है कि अगर शरीयत की बात करते है टीटीपी की डिमांड है कि शरीयत नाफिस की जाएए हम दिये ही चाहते हैं तो सबसे पहले शरीयत जो नाफिस की जाएगी वो खिसास की की जाएगी टीटीपी की डिमांड ये है याद रखिए इनकी मुनासकत देखिये कहते हैं कि मलक में शरीयत हो लेकिन हमने जो एक लाख मुसलमान शहीद किये वो हमें माफ कर दिये जाए किस के पैस्टी में? क्यों माफ किये जाएं? शरीयत की बात करते हो ना, मुल्क में शरीयत नाफिस करनी है सबसे पहले हम किसास में कम असकम एक लाग तुम्हारे मारें गर हैं एक लाग तो ही नहीं यह दस पंद्रा हजार देश्यत गरदें इनकी गरदने उतारने शरीयत के मुताबख इनकी पहले गरदने उतारें बात बिलकुल ठीक कह रही है, मौल्वी साब जो कह रहे थे कि पहले शरीयत नाफिस करें इनकी उपर उसके बाद जो बच जाए, जो हत्यार फेके उससे कहें कि अगर रिहाबिलिटेट होना चाहते हो तो हम तो में जगा देते हैं, लेकि जब तक जमीन में अच्छी तरह खून ना बहा लिया जाए, उस वक्त तक कैदी लेना या अमन मुझारात करना ये जंग बदर के हवाले से पुरान में आयते आई हैं सखती से मना किया गया है मुसल्मानों को कि फितने को कुचलने से पहले तुम कैदी भी नहीं ले सकते, ल्ला ने जलाल का इजार फर्मा आगा है लिकिर हम तो कम्प्लीटली ऑपोसिट कर रहे हैं वही हम इसी लिए भर भी रहे हैं अभी समयलहक साब ने अभी अपनी रीसिंट स्टेटमेंट में काया है कि एवन अगर मुझाकरात काम्याब ना भी हो तब भी आप्रेशन आप्शन नहीं होना जाए देखे यही मैं अरस कर रहा हूँ आपको कि यह समयलहक साब इस वक्ट खवारिश की वकालत कर रहे है और वो इस वक्ट पूरी तरह कंविंस करने की कोशिश कर रहे है रियासत को और फौज को कि अगर मुझाकरात नाकाम हो जाए नाकाम होने का मतलब है जंग पिर शुरू हो जाए तो जंग अगो शुरू भी हो जाए तो फौज आपरेशन ना करें इनके खिलाफ ये कह रहे हैं वो ठीक हम अज़ाद हमें सब नेक्स्ट अपने टॉपिक जाना चाहेंगे जैसा कि आपने सुना कि हमें जो केसिस नज़र आए हैं जो 35 Missing Persons का केस है मालकन सेंटर में उसमें हमें हकूमत पाकिस्टान की जानब से F.I.R. दर्ज होती ही नज़र आई है एक वर्किंग आर्मी ओफिशिल के खिलाफ इस चीज़ का कैसे देखते हैं बात यह है जो हम अरुस करें आपको के बदनसीबी इस मिलत और उम्मत की यह है कि इस वक्त पाकिस्टान की हकूमत और पाकिस्टान की अदलिया और पाकिस्टान का मीडिया और पाकिस्टान की अलुमाई सू और पाकिस्टान के खवारिज और दुनिया में फैले वे सारे सियाई और मुच्छरिक वो सब पाक फौज पर हमले कर रहे हैं और ये जो हमारा मीडिया और जो हमारी हकूमत है पाकिस्तान का वजीर दिफार पर्चा काट रहा है पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ सुप्रीम कोट के हुकम पर इस से ज़्यादा शर्म से डूब मरने का मकाम कोई नहीं है कि ये सारे हुकमरान जाके डूब मरें एक नापाक गड़े में जाके बदबख ये लोग एक खारजी को सजा नहीं दे सके एक देशचतगर्द को सजा नहीं दी इन अदालतों ने इन अदालत के जज़ों को शर्म नहीं आती अदालत के जवाब क्या देंगे कल ये जाके उमत रसूल का खून बहे चला जा रहा है और जो पाक फौज बचा रही है इस उमत रसूल को इस वक्त पाकिस्तान का दिफा कर रही है ये उस से जंग कर रहे हैं उस पर हमले कर रहे हैं खवारिज ने ये बात कही थी याद रखिएगा भूलेगा नहीं इस बात को सबसे बड़ी सबसे बड़ा केस चो अल्लह उसके रसूल के अदालत में कि फघस्स इस असफ़ार चौधरी के खिलाफ जाएगा और इस अदलिया के खिलाफ जाएगा वो यही का खवारिज ने कहा कि पाकिस्तान में हमारा एक ही दोस्त है और वो इस फटखार चौधरी है of Vorteil कि अध cost का ही जाएगा कि मुलक में सिर्फ Constitution इन जज़ों को अपनी इज़त का कोई ख्याल नहीं है क्या जब इनतखाबात मुल्क में कराए गए थे तो आयटिकल 62-63 की आपने वाइलेशन की थी या उसके मताबिक इनतखाबात कराएं उस वक्त कानून कहां चला गया था जब सारा इक्तियाराब के हाथ में था 62-63 का फैसला फाजने तो नहीं करना था इमरान खान को तो नोटिस भेज़ दिया इस बात की उपर जब उसने जज़ों के खिलाफ कोई बात की या जुडिशनल आफसर्स के खिलाफ बात की कि जी इन तखाबात शफाफ नहीं हुए 62-63 में वाइलेशन हुई इन तखाबात धांगली की गई क्या ये कौशिस भाइलेशन नहीं है क्या अदालत जो हमें ये कहती भी नज़र आ रही है कि जो मिसिंग परसन्स हैं उनको अगर किसी किसम की तख्तीश के लिए रखावा भी है आर्मी ने अपनी हरासत में तो वो कोड में अपियर करवा दे और पिर जाके अपने प्रॉसेस को कंटीनियू कर लेए इसमें गलत क्या है गलत ये है कि जिस ट्राइबल एरियाज में जंग हो रही है जो जंग लड़ी जा रही है वो पाकिस्तान के आईन के मताबिक नहीं लड़ी जा सकती वो अंगलो सेक्सिन जुडिशल सिस्टम के साथ नहीं लड़ी जा सकती जो खुदकुश हमले और धमाके पाकिस्तान में हो रहे है और जिस किसम की जवाबी कारवाई पाक फॉज कर रही है पहाडों में विरानों में ट्राइबल एरियास में जंगे की जा रही है जो पाकस्तान आर्मी के कैदियों की गर्दने काटी जा रही है उसके जवाब में अगर पाक फॉज इन खवारिच सी गर्दन काटती है तो उसको आप पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम के प्रिवियू में नहीं ला सकते वो मिलिटरी एक्ट के तहट आर्मी उपरेट कर रही है बैटल एरियस के अंदर और मैदान जंग पूरा पाकिस्तान है इस वक्त यही बात हम समझाना चाहरे हैं यह बात बदनसीबी एस मिलत और उम्मत की बदनसीबी इस उम्मत की सरफ हम यह कहेंगे कब लाकों लोगों का खून और बैएगा और यह सारा खून इस्तखार चौधरी के हाथ से लेकर जस्टिस जवात खौजा के हाथ से लेकर वजीर आजम नवाज शरीफ और इमरान खान के हाथों पे और सम्यलहक अफदल रह्मान के हाथ से बाएगा यह जब्मेदार है इस पाकिस्तान को इस हालत में पहुंचाने पे इन में से किसी ने आज तक इस बात पर अद्लिया से सवाल नहीं किया कि आपने एक देशतगर्द को फासी क्यों नहीं दी इस वक्त पूरे पाकिस्तान में मुकदमा सिर्फ पाक फौज पर बन रहे बलुतिस्तान में केसे अकबर बुक्टी जैसे केस की उपर बीले ने पर चेक टटवाए वे मुषब से लेकर पाकिसान आरमी के पैट्रियाटीक उफसर्सिक्राफ गवनर आवेस गणी के खिलाफ सारे पैट्रियाटीक उफसर्थ पर मقدमें बीले के कहने पर यही अद्लिया बना रही है अगैं फिट और चौदरी के कार नामे एक FC के सोलिजर ने गल्टी से एक कराची के डको की टांग में गोली मारी और एक्सिडंटली मारा है वो इतफाक से मारा है टांग में गोली मारी थी उसको पुख़णने के लिए उसको सजाई मौत सुना दी और ये आज तक किसी जच की जुरत नहीं हुई कि फजल उल्ला को नोटिस करके बुलाएं कि तुमने FC के 23 बंदों के गले क्यों काट है तुरा नोटिस करें न उसको भी फिर देखें में पानी कितना है जैसा हमें सब अब चुंके यहां पे सिक्रिटी कोर्सिस की बात हो रही है तो हम देखना चाहेंगे कि कराची में हमें डी जी रेंजर जो है वो क्या कहते में नजर आए हैं जिन अथॉरिटी की बात की गई थी वो किस हद तक जो है रियालिटी बेस्ट है लेटी से लेटी सिर्फ एक कावजर की वेज़सा है यह सारी पार्स नहीं आ जाती है मेरे पास सिर्फ सर्च और अरेस्ट की पार्स है अब तैट वस्ट लिमिट ने पुनिश्मेंट हो भी रही होगी कहीं जो जर्म उसने कतल का किया है लेकिन उसको सजा एलीगल वेपन की मिल रही है ऐसा है उसकी वज़ा आप और मैं नहीं है उसकी वज़ा यह सुछा सिस्टम है जी जादा में सब जैसे के आपने डी जी रेंजर्स की बात सुनी पर दोने आईडी लगा कि उनको शहीद किया था जवाब में अगर पाकसान आर्मी ने तीस पैंटेस देश्टगर्द गले काट दिया उनके या उनको मार कर फेक दिया तो उसकी उपर पाकसान आर्मी पर पर्चे काटें गया ये जंग कन्वेशनल नहीं हो रही और ये बात सुनने जनर्रिजवान की कि उनको सिर्फ पावर जाहरें में दिखाने के लिए दी गई है कि आपरेस्ट कर सकते है आदमी गतल करता है मुकेरिंगर बनता है उसकी उपर इलीगल वेपन रखने का हज़या कहीं हो रही हो रہी होंगी कहीं हो रही हो準備 यह नखर नहीं है यही हमर्स कर रहे हैं पर लोग कह च ow पिर पर लोग कह चाहिए जिर रेंजिस काम नहीं कर रही क्या वो नहीं देख रहे कि फॉज एक बड़ा इंपॉर्टन पिलर है अगर फॉज लेट डाउन होती है तो पूरा मुल्क लेट डाउन होगा देखिए इस आपस की जंग से हासिल तो किसी को कुछ नहीं होगा आपने ये देखा है जो कुछ आपकी आँखों के सामने हो रहा है उसकी क्या जिस्टिफिकेशन आपके सामने है उसका जवाब दरा चीफ जस्टिस से लेना इफ्तेखार चौदरी से भी लें और आज़ की अदलिया से भी लें कि तुम अपनी सफाई कैसे पेश करोगे दुनिया में भी और अल्ला उसके रसूल के सामने जब इतना बड़ा निजाम तुम्हारे पास था तुमने पाकिस्तान हालत जंग में था अगर तुमने सौ देशत गर्दों को एक को भी फांसी दी होती उसके बाद हम कहते हैं कि चलो तुम कहो ये कानून की हुक्मरानी होगी हम फौज पे भी मुकदमात काइम करेंगे अगर फौज ज्यात्ती की तो जहां फौज के हजारों सिपाईयों के गले काटे गए तुमने सांस नहीं ले और फौज ने अगर 10-15 देशत गर्दों को पकड़ कर टंग भी दिया जो के हम बड़े शौक से कहते हैं फौज से जाम मिले कुते मार दो क्योंके हलूर ने यही हुक्म फरमाया अगर ये जुडिशनी खुड डिलेवर नहीं कर सकते खुड पाकिस्तान की जड़े काट रही हम इंतजार करें पाकिस्तान को तबाह होने दे खवारिज से कहीं कि पूरे पाकिस्तान ने फ्हल के बेड़ा घरक कर दो पूरी पाकिस्तानी रियास्त का इसलाम अबाद पर खब्जा कर लो और जग ये कहते हैं कि हम कानून की हुक्मरानी के लावा कुछ नहीं होने देंगे कि फवारिज सुनते हैं सुप्रीम कोड के पार हुआरिज सुनते हैं इनकी बात क्या पूरे मुलक में आज जो देशेगरदी पहली विये कि हुआरिज आइन के मताबिक ये देशेगरदी कर रहें आइन में आपके जवाब ही मوجود नहीं आपके अंगलो सेक्सन लॉव में जवाबी मौजूद नहीं है उस जंग का जो पाकिस्तान में लड़ी जा रही है आज तो आप ये बात को रेकिनाइस करके खामोश क्यूं नहीं हो जाते एफ फॉज को क्यूं नहीं इक्तियार दे देते कि आप जो मर्जी करें हर काम के लिए थर में भुकों को नंगों को खाना खिलाने के लिए भी आपको फॉज को भेजना पड़ा तो फॉज को यहां क्यूं नहीं इतबार करते हैं तो ठीक ही मार रही होगी फॉज शेफ्रों पर पर्चे काट रहे हैं फॉज किसलिए भढ़का रहे हो एक फॉज शेफ्र ने उठके एक तमाचा मारा तो किसी का दमाग अपनी जगा पर बागी नहीं रहेगा बिलावजा क्यूं प्रोवक कर रहे हैं फॉज को जायत हमित साब ये तो पाक फॉज का सेनेरियो नजर आ रहा है नैशनल लेवल पर जो कि न्यूय को आपर अमेरिका में न्यूय क टाइमस की रिपोर्ट सामने आती है जिसमें खेल गैल अपनी रिपोर्ट पे लिखती है के पाकिस्तान में उसावा बिलादन की मौजूदगी जेंरल पाशा जो के फॉमर डी जा अइसाई थे उनको इर्न था उसामा बिन लादन की मौजूदगी का और जेनल परवेज मुशरफ ने एक वाच डेस्क बनाया वा था उसामा बिन लादन की प्रोटेक्शन के लिए देखे यही बात हम आपको समझाना चाह रहे हैं कि पाक फौज पर हमले सिर्फ खवारज नहीं कर रहे हैं जाइनिस्ट भी कर रहे है वेस्टन जाइनिस्ट भी कर रहे है मेडिया भी कर रहे है हकूमत पाकिस्तान भी कर रहे है और पाकिस्तान की अदलिया भी कर रहे है यही तो हम आपको समझाना चाह रहे हैं लेकिन एक बार फिर से उसामा बिन लादन के होाले से क्यूं वेस्टन एडिया जाग रही है? बात ये है कि अभी मेलेशन एरलाइंग का जहाज अगवा हुआ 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 है। उस परवेज मुषष्फ उनकी आंक गलाडला था उसने तो खुद इल्जाम परवेज मुषफ परेसा रही है कि उसने पूरा पाकिस्तान पूरा अफगानिस्तान इस रिपोर्ट में यह ही का जा रहे है कि एक तरफ तो परवेज मुषफ अमेरिका से cooperation का दावा कर रहे थे और दूसरी तरफ Al-Qaeda को protection दे रहे थे देखिए तो हजारो आदमी जो पकड़ कर यहाँ पर जो प्रवेज मुशरफ ने अपनी किताब में लिखा है कि हमने हजारो आदमी पकड़ कर Guantanamo बे बिजवा दिये तो वो कौन थे वो किसको protection दे रहे थे किस Al-Qaeda को protection दे रहे थे यहाँ तो इन्होंने इतने सारे लोग पकड़ पकड़ के दे दिये जो अपनी किताब में भी लिखा हुआ है पर परसन 700 डालर जो है जो भी लिखा हुआ है किताब में मुझ से इन्होंने अमेरिकन कहते हैं कि हमने इन्हाम भी दिये रिवार्ड भी दिये सब कुछ किया तो फिर कौन सी Al-Qaeda अब ये नया ट्विस्ट कौन सा आया कि ये Al-Qaeda को भी जारे रहे है जार जारे सब हम इस नया ट्विस्ट पर मजीद बात करेंगे कहा जाता है कि उसामा बिन लादिन की मौजूदगी का पाकिस्तान में फॉर्मर डीजे आयसाई और फॉर्मर आर्मी चीफ को इर्म था जारे सामित सब जैसे कि ब्रेक पर जाने से पहले हम ये मौलुम करना चाह रहे थे उन्होंने जो एक और अलिगेशन भी लगाई है कि बेन अजीर भुटो के कतल केस में पर्वेज मुशरफ और दस दूसरे आर्मी आफिशल्स इन्वाल्ट थे उन्होंने प्लैन आउट किया था बेन अजीर की असाइसिनेशन को तो ये सारे अलिगेशन अचाना क्यों आप दुबारा से सामने आते में नजर आ रहे हैं दीकिए हमने आप से बात कही थी कि दो हजार चौदा इनके लिए बड़ा डिसाइसिव साल है पाकिस्तान की पूरी तकदीर पूरा जोगराफिया पूरी तारीख पूरी सियासत का फैसला इसी साल में हो जाएगा आपने देखा है किस तरह मिडलीस को ये तक्सीम करते जा रहे हैं पाकिस्तान अल्ला के फदल से तेरा बरस हो गए अभी तक जटान की तरह खड़ा हुआ है यूकरेन जैसे मुलक को इन्हों ने दो हफ़ते में तोड़ के दो हिस्तों में कर दिया साओधी रप को तोड़ने की बाते हो रही है गल्फ कोड़ को जी सी सी के अंदर छदी आपस में लड़ाईयां चल रही है बाकी मुस्लमान मुलकों को हाल आपने देखा है कि बचा कुछ भी नहीं उस पर हम बात करेंगे लेकिन आपको हम ये बता रहे है कि इस वक्त पाकिस्तान आर्मी पर एक बराहे रास्त हमले किये जाएंगे अब हर तरफ से चाहे वो रूपर्ट मुर्डॉक हो चाहे वो इंटरनाशनल मीडिया हो चाहे पाकिस्तान के मीडिया में गद्दार हो चाहे पाकिस्तान की अदालते हो चाहे पाकिस्तान की हकोमत हो चाहे खवारिजों या कॉंग्रसी, दिवबंदी, उल्माई सू इस वक्त पाकिस्तान आर्मी को चारोत रफ से घेर कर उस पर हमले किये जाएंगे क्योंकि पाकिस्तान के दिफाह में लौ्ला उसके रसुल ने कोई चटान खड़ी की है तो पाक फौज और आईसाई है और आप नोट करेंगे कि अगपर बुक्ती का केस हो बलोचिस्तान में उस पर भी अदलिया ने जूटा केस करवाया हुआ है पाक फौज की उपर और पाक फौज के सिपास अलार की उपर उस वक्ते और दिएर पेट्रियोट्स और पाकिस्तान के महब्बे वतन लोगों पर बी एले के कहने पर केस है जिस तरह ये खवारिश के कहने पर केस रेजिस्टर हुए है माला कंड़ वाले और दूसरे दरजनों केस आज पाकिस्तान के आर्मी चीफ पर डी-जी-म-I पर डी-जी-I-S आइ पर कई साफ-पाकिसान आर्मी और रेंजर रेफ्शी के ओफसेस की इवपर जो सर्विंग ओफसेस हैं पाकिसानी मुसल्रे फवाज कर उन पर पाकिस्तान अदलियाने मुकदमाद दर्च कर्वाएए है जो कि पाकिस्टान की तारिफ में पहले रज़नी आते हैं ईसलामबाद में उस तरह खवारिज जब सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस खवाज़ाए के कमरे में सुसाइट बॉमिंग करेंगे तो उसक धाकिस्ट को पर खवारिज को गतल करने में गलती कर रही ती या दूस्ट काम कर रही ती क्योंकि याद रखिए मेरे अलफाज हमने ये बात इस प्रोग्राम में कही थी वो वक्त दूर नहीं है कि जब मेडिया पे भी और सहाफियों पर भी और जुडिशरी पर भी हमले होंगे और हमारे कैने के चंद दिनों के बाद इसलामबाद कोर्ट में हमला हुआ और जजज हमारा एक बड़ा अच्छा जजज हमारा शहीद हुआ वहाँ पर खवारिच के हमले में अब ये सुप्रीम कोर्ट के जजजज ये ना समझें इसलामबाद हाई कोर्ट के जजजज ये ना समझें कि ये बचे रहेंगे अगर पाक फॉज घुसे में आ गई और विड्रॉ कर गई कि ठीक हम नहीं लड़ते खवारिच से जबाल लो खुछ जुडिशरी के अफसर जाएं लड़ने के लिए सेशन कोर्ट के जजजज जाएं ग्राइफले हाथ में उठा कर और वाबडा और रेलवे और उसके अफ़िया ये के इंफलॉईज जाएं टीटिपी से लड़ने के लिए तो उसके बाद देखी का इस मुल्क में होता क्या है तो इन टीये मिनिस्टर रेबिट टैस्क फॉर्स तो बना रहे हैं नेक्टा को भी रिस्टाबिश कर रहे हैं तो फिर ये लोग कर लेंगे हैंडल कर लेंगे तो पाक फॉज ही क्या जरूरत है हर काम में पाक फॉज तो क्यों बलाते हैं थर के भुके नंगों को जैसे का वाँ खाना भीजने के लिए भी पाक फॉज हो election से राने के लिए भी पाक हो जो उसके बाद भी आप जमूरियत के काइल है फौज को बैरकों में ही रहना चाहिए और फौज पे मुकदमात कायम करें कि आइन की हुदूत के अंदर रहते वे काम करें पहले आइन को define तो करो या कि किस्वी सदी की ये जंग फौर्थ जनरेशन अर्बन एसमेट्रिक वार जिसमें नक्षे तब दिल किये जा रहे है वो तो 1860 के कावनीं से उस जंग को कैसे रोक हो एक पागल एक दिवाना जनूनी आदमी होगा जिसको जिस समझ नहीं आ रही है ये बात कि ये क्या हो रहा है पहले अमरीकन ये साबित तो करें कि वहाँ उसमा मौजूद भी ठा के नहीं अमरीकों ने क्या सबूत दिखाया है विदाउट एनी एविडिन्स है क्या नियॉक टाइम्स ने इसको पब्लिश होने दिया इसकी एविडिन्स क्या है इसकी एविडिन्स काफिर हिंदू से सीख लें थोड़ा बहुत कि इनके एक कांसलर को अमरीका में उन्हें जलील किया गरिफतार किया पूरा इंडिया खड़ा हो गया उन्हें अमरीकन्स को इस तरह बेज़त किया इंडिया के अंदर बाकाईदा चार्जिस ड्रॉप करने पड़े इंडिया अमरीकन गर्मेंट को उस इंडियन कांसलर के खिलाफ का मसका में इतनी गहरत हिंदू से सीख ले आज मुसल्मान ऐसे बेगहरत हो गए जिसको अकबाल ने कहा था कि ये वो मुसल्मान है जिनने देख के शर्म आएं यहूद यहूदियों को शर्म आजाए इनको देख कर यहूदियों में गहरत है ये बेगहरत हो गए है सारे बात ये है कि जवाब देने का तरीका सर्फ यह था इसका कि आप यहां से सीख आईए के स्टेशन इस पंद्रह सौ देख सो के करीब सीआईए के जो स्टेशन इसलामबाद के इमबैसी में बैठे इनको फारिख करें मुल्क से बार दफा करें जब ब्रोन हमले हो रहे थे उस वक जनल पाशा के दौर में जनल पाशा से इनको खास दुश्मनी है जनल पाशा एक बहुत आला दर्जे का पेट्रियोट वो खड़ा हुआ था जटान की तरह सी आईए के खिलाफ और सी आईए की सफाई कर रहा था पाकिस्तान से दो सी आईए के स्टेशन डारेक्टर उसके दोर में मुल्क से दफा कराए गए थे उनके खिलाफ इसलामबाद पर्चा काटा गया था पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में सी आईए के स्टेशन डारेक्टर के खिलाफ पर्चे काटे गए दो मरतबा और दो स्टेशन डारेक्टर फरार हुए अपनी जान बचाने के लिए वरना मरगला पुलिस जा के उनको ग्रिफ़तार कर लेती इस वज़ा से ये सारे जनल पाशा के खिलाफ है इस वज़ा से ये समझते हैं के जनल पाशा जुसाओं बिन लादिन को ये देशतगर्दों को छुपा के बचा के रखा हुआ था बात ये है कि पाकिस्तान का गहरतमन बेटा था उसने खिदमत की पाकिस्तान की लेकि इस तरह उसको रुसवा किया गया पाकिस्तान में कि आज में मुल्क छोड़के ही चले गए तो बात ये हम ये पैट्रियोट्स के साथ कर रहे हैं सारे मुकदमाद पैट्रियोट्स के खिलाफ बने हुएं और कोई मुकदमाद दह्शक गर्दों के खिलाफ नहीं है बलके उनको माफ करने की बात की जा रही है याद रखे हम ये बात बड़ी वाज़े आप से कह रहे है पाक फौज के सबर की भी एक लिमिट है अगर वो सबर की लिमिट पूरी हो गई ना जो कि मुझे लग रहा है जिस तरह की यहालात कर रहे हैं फौज की से पास अलारों को बेज़त कर रहे हैं फौज के अफरों के खिलाफ पर्चे काट रहे हैं फॉज को बेज़त करें टीटीपी के शरायच तसलीम करवा के फॉज को रुसवा करें अगर ये फॉज का सबर खत्म हो गया ना उसके बाद शिकायत ना करे कोई कि हमें खबर ना की हमें बताया नहीं फिर जो कुछ होगा तो क्या अग्या जानिक सब एक हैडलेस आर्मी चाह कि है सिविलियन लेकिन मैं मार्शलो अड्मिस्ट्रेटर बनूँ डिक्टेटर बनूँ और उस वक्टो बेज़त किया करता था पाक फॉज को बहुत ज्यादा कहता था मैं इतने जर्नायल बनाँगा कि हर पथर के नीचे से एक जर्नायल लिक लेगा इनकी इज़त खतम हो जाएगी जर्नल जयावलक को कहता था बुटो कि मैं नाख़ो बिल्ला उनकी मूचों से अपने जूते के तसमे बनाऊँगा ये इस तना मुतकब्र अलफास थे बुटो के फाज के बारे में और अपने आर्मी चीफ के बारे में पिर उसी आर्मी चीफ ने बुटो को इस वक्ति नवाश शरीफ आपे से बार हुआ भाए है उसकी हकूमत आपे से बार है और जो ज़्यादा आपे से बार होता है फिर जो कुछ ओने वाला इनके साथ आपको चणदे में इन्शाला नजर आ जाएगा जाए असामा की प्रेसिंस से परसनल वेनम है मुशर्फ के खिलाफ और उनकी लिडिश्ट क्योंकि ये बीजे आईसाई से सिपास अलार बने और दो गंटे के बाद ये जेल में थे लाजा इनको सारा कुछ तबाह हो गया इनका जो कुछ उन्होंने खाब देके थे एक सबसे कम आर्फ से तक आर्मी चीफ रहने वाले सिपास अलार पाकिस्तन आर्मी के ये थे जो गंटे दो गंटे के बाद ही जेल पहुंच गए थे तो बात ये हैं कि इनकी बात की कोई रडिबिलिटी नहीं है और ये वो बात कर रहे हैं इस वक जो नवाज शरीफ इनसे कहलवाना चाहता है बात मेरी अच्छी आर्मी के डी जी आईसाई और आर्मी चीफ को मुला फदूला के लेवल पर लेकर आ रहे हैं ये पूरी दुनिया में जो रोब और दबदबा है पाक फौज का उसको रुसवा करना नवाज शरीफ की जाती जरूरत है क्योंकि वो ये चाहते हैं कि आएंदा कभी ये पाक फ रेगिलर कॉर्सपॉंडंस था उनकी मुलाकाते रही हैं हाफिस साइद के साथ मुला उमर के साथ और वो ट्रावल करके गए मिलने के लिए कारी सैफुला अक्तर से देखिए बात ये है कि इस वक्त इंडियन्स और अमारिकन्स के जो बड़े बड़े दुश्मन हैं जिनको ये देशदगर्द कहते हैं पूरी दुनिया में वो मुला उमर हैं हाफिस साइद हैं कारी सैफुला अस्तर को मैं बहुत जादा नहीं जानता हूं कौन हैं लेकिन पॉइंट एस कि ये जो ड्रामा बनाया गया है मुंबई के हमले भी हाफिस साइद ने करवाए हैं सारी दुनिया का जो फसाद है वो भी मुला उमर करवा रहा है और हिकमतियार करवा रहा है ये वो लोग हैं कि जिन्हों ने इंडियन आर्मी की रसी डाली हुई है अफगा बड़ा हवाई अड़ा है कि जहां पर बॉइंग सेवन ट्रिपल सेवन आके लैंड कर गया हो और दुनिया में किसी ने देखा ही नहीं बीस मुलकों के उपर से गुजरा किसी ने नहीं देखा सबके रेडास बंद पड़े हुए थे लहाज़ा वो सिर्फ पाकिसान में लै बात सही है और यहीं दज्जान का दौर इसी ने कहा गया है इसको दज्जान को में रहा था तो क्या ये एक बहुत बड़ा क्वेस्टन मार्क नी बनता हमारी इंटेलिजिंस एजन्सी बात तो वहां शुरू होती है पहले तो मुझे पहले तो मुझे दुनिया का कोई पर ये साबित करें कि वहां था उसके बाद हम जवाब देंगे आपके सवाल का पहले साबित करना तो उनका काम है बात ये है कि इन्होंने सेमोर हर्ष एक बहुत बड़ा साफी अमरिका था जिसको बड़े दुनिया के सारे वाड़ ये दे चुके है अभी उसका स्टेटमंट बिनलादिन पर उबामा एड्मिस्टरेशन ने जो सारी कहानी सुनाई है वो सिर्फ जूट का पलंदा है खकीकत से इसका कोई तालुक नहीं है सेमोर हर्ष ये बात कह रहा है जाया हम तो पहले दिन से जो बात कह रहा है वो तो कहें जाया हमेशा कंस्पिरिसी थियूरी की बात करता है सेमोर हर्ष को क्या को गया जिसने अब ये स्टेटमेंट दिया है कि एवरी वर्ड जाट अबामा एड्मिस्टरेशन है सेड इसलाई अब उससे पूछे से और उबामा को सामने करके बताए कि सच क्या है फिर हमारा बात ये कि जब ये आपको गजाफी की लाश दिखा सकते हैं सदाम हुसेन की लाश दिखा सकते हैं तो इनको किस बुल्टेरियर ने काटा था कि ये हमें उसामा बिन लादिन की लाश नहीं दिखा सकते थे बात ये है कि देवाज नो उसामा बिन लादिन पाकस्तान आर्मी को भी लेना चाहिए था और आप इस किसम के ऐलिगेशन बड़े खुलम खुला और यही होगा जब आप वक्त पे स्टैंड नहीं लेंगे जब आप दुश्मन पर काउंटर अटैक करके अग्रेसिवली उससे नहीं करेंगे वहां बैठा था के नहीं बैठा था था भी के नहीं था वहां इतने साल कैसे रहा सारी एलिगेशन आपने खुदी मान ली अपने उपर अमेरिकन्स पे कोई बर्डमन अफ प्रूफ तो उनके उपर है जो इल्जाम आप पर लगा रहे तो बात यहीं है कि यहां पर ISPR को सिर्फ डिनायल काफी नहीं है नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है आपको जोटे को घर तक पहुँचाना पड़ेगा ISI के इंफरमेशन वारफेर विंग को पाकिस्तान की इंफरमेशन मिनिस्ट्री को और ISPR को aggressively एक common strategy बना के उस सारे propaganday का मगाबला करना है जो एक तरफ जूडिशरी पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ कर रही है एक तरफ मीडिया कर रहा है एक तरफ वेस्टन मीडिया कर रहा है एक तरफ पाकिस्तान की हकूमत कर रही है और एक तरफ ये डिसिंफर्मेशन पहलाई जा रही है कि साथ पाकिस्तान आर्मी ही मिसिंग परसन्स पैदा कर रही है जैसे बिले और टेटी पी ने तो मिसिंग परसन्स पैदा ही नहीं किये सारे पाकिस्तान आर्मी मिसिंग परसन्स कर रही है और जो पाकिस्तान आर्मी जा है वो कानून और आइन के दाइरे में रह कर जंग करे पहले भी कुछ मिसिंग पर्सन पतार चाला चो साओधिया चले गए थे जॉप कर रहे हैं वो वाँ पर एप्लॉइमेंट करें सिर्फ अदलिया की हिमाकत की वज़ा से क्योंकि अदलिया वहां फैसले नहीं करती थी और देश्चत गर्दों ने यही एक स्लोगन दिया कि हम निजाम शरीयत लाके जल्दी फैसले करेंगे लहाज़ा वहां पर लोगों ने 3TP का साथ देना शुरू कर दिया यह समझते हुए कि शायद यह फैसले अदल के करेंगे पाकिस्तान की रियासत अगर तूटने लगी थी तो इस अदलिया के जल्म के वज़ा से अब इस अदलिया को लला से डरना चाहिए क्योंकि अब अकाउंटबिलिटी सिर्फ पॉलिटिशन की और पाकिस्तान के सियासत दानों की रहुमत की नहीं होगी अब अदलिया की भी अकाउंटबिलिटी होगी जिसकी वज़ा से पाकिस्तान आज हिससे बखरे होने के करीब पहुंच चुका है अल्ला इस पाकिस्तान का हाफिज हो, अल्ला इस अदलिया का हाफिज नहीं है, यह बहुत जादा तकबर ना करें, इनका भी अकाउंटिबिलिटी ट्यूर। अपने सौवरेंट प्राक्टर को डिफेंड करने के लिए उन से आई टू आए, मीडिया या वेस्टर्न मीडिया को सू करें, या अपने रेप्यूटिशन को सेफ करने के लिए एक स्ट्रॉंग स्टेप्स उठाती भी, क्यों नजर नहीं आती है, आज के लिए इतना ही सी, अ तुमरो नाइट, अंटिल देन, अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्यालर कियेगा, अलाहाफिस एंड गूट नाइट